So hey guys, how are you, welcome back to our YouTube challenge, technical time guys, इतने इंतिजार के बाद, finally 4G ने अपना trailer launch कर दिया है, चलिए उसको पहले watch कर लेते हैं, उसके बाद हम इस पर discussion करेंगे झाल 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 सो गाइज आपको ट्रेलर कैसा लगा तो आप कमेंट सेक्षिन में जरूर बता ना और यहाँ पर बात करते हैं स्टार्टिंग में जब पबजी हमारे इंडिया में बैन भू सा PUBG बैन होने के बाद ही हमारे यहाँ पे इंडिया में एक announcement हो था अक्षी कुमार जी के तरब से कि 4G हमारे इंडिया में launch हो जाएगा 4G जैसा similar game अब यहाँ पे हमारे mind में यह जरूर था कि already PUBG तो हमने इतना सारा देखा PUBG में इतने अच्छे graphics होते थे मतलब कि अभी तो फिलाल बैन हो चुका है हमारे लिए तो बैन ही हो चुका था तो वैसे मैं हमने सोचा कि इससे अच्छे graphics summit देखने को मिलेगे और उस पे ज़्यादा कुछ है नहीं गाइस mission जो है गलवान घाटी में जो इंडिया और चाइना की बीच में होगा था अभी लांच नहीं हुए ट्रेलर से आपको पता चल रहा होगा कि ग्राफिक कैसा है आपको कैसा लगा है ग्राफिक आप कमेंट सेक्षेन में जुरू बताएगा और यहां में बात करते हैं इसके mission की बारे में तो guys mission simple था होगा इंडिया और चाइना की बीच में जो फाइट होती है उससे तो यही पता चलता है कि इंडिया और चाइना की बीच में गलवान भाटी में जो भी होगा था उसके basis पे यह जो है गेमपलेच चलेगी इंडिया में बहुत लोगों ने expect किया था कि 4G के में हमें अच्छे ग्राफिक्स देखने को मिलेंगे मेभी मैं यह नहीं कहा रहा कि अभी ग्राफिक नहीं है आगे हो सकता है कि बढ़ा दे डेवलोप कर दे तो वो तो आगे की बात है फिलाल में अगर इसे PUBG से compare किया जाए तो PUBG अभी भी बैटर है इस gameplay से और आप अपने opinion जो है comment section में ज़रूर बताना और इसके launching date के अगर बात की जाए तो अगले मैंने में यह launch हो जाएगा हो जाना चाहिए क्योंकि trailer अभी आ चुका है development में हो गई होगी तो अगले मैंने हो सगे तो हमें gameplay देखने को भी मिल जाएगी so guys I hope कि आपको यह information पसंद आई होगी video पसंद आदे वीडियो को like आप में share तो करिये गाई मैं मिलता हूँ आपसे किसी नई वीडियो में किसी intention topic के साथ तब तक के लिए goodbye and take care